कि तो इस जो पिष्ट जो डियालेसिज पर रहते हैं उनके मन में खाने और पीने के वारे बहुत सवाल रहते हैं पानी बहुत डऱ डर के पीते हैं जूस व τα जैसे नहीं पीना होता है तो आप थोड़ा यह बताएंगी कि कितना पानी पीना चाहिए और उस मुलों पीना चा जो लोग डालेसिस पे नहीं है उनको हम बोलते हैं प्रोटीन ज्यादा वाले जो अहार होते हैं उनको कम किया जाए क्योंकि उससे किड्नी फिल्लियर तेजी से बढ़ता है जैसे ही आप डालेसिस में आ जाते हैं तो सबसे इंपर्टन है आपका प्रोटीन डाइट बहुत अ सब्घाल ए सकते हैं तो हइप रोटीन कंटेंट को लेना चाहिए इसके बाद आते हैं बाकी रेस्तिक्शन क्या है जैसे पाणी का किडिनी पिट्गों के हम करते हैं तो सब फी लोगों को हम बोलते हैं एक लीटर से कम पाणी लिया जाए और इस पाणी में बीह आपका तो पानी कितना लेना हैंगी है, डॉक्टर आपको सलाह देगा आपके यूरिन आउटपुट के बेस पे, या दो डालेसिस के बीच में जब आप अस्पताल आते हैं, तो आपका वेट गेंग कितना है, आपकी हर डालेसिस के पहले और बाद में हम वजन मापते हैं, आपकी ए और जिन नहों के यूरिन अच्छा आ रहा है, जिनका वेट गेंग नहीं है, उनको हम फ्री कर देते हैं, कि नहीं आप आराम से अच्छा पानी लीजिए, तो पानी की मातरा निर्धारित करना आपके डालेसिस टेक्नीशन या आपके नेफ्रोलजिस का काम है, वो आपको ब पानी नाले, हरी पत्ती की भाजियां जो होती है, मेथी फालक, इनमें पोटेश्यम का कंटेंट जादा होता है, वाकि आचार है, पापड है, आलू है, टमाटर है, इन चीजों में पोटेश्यम के मातरा अधिक होती है, तो इनकी हम मातरा को कम करते हैं, क्योंकि पोटेश् लिए डालेसिस के पेशेंट थे एक घर में अच्छे से बातचीत कर रहे थे और सड़न बेहोश हो गया हाट बंद हो गया और जान चली गई ऐसा करी को हर महीं में इगाद मरीज हमें सुनने में आता है और इसकी वज़ा ही है कि खान पान में बहुत जदा नेमित खान पान न फॉस्वरस की मातरा काफी बढ़ती हैं तो मिल्क प्रोडक्स को हम कम रखते है उनको लिमिट में लिया जाए जिससे फॉस्वरस की मातरा ज्यादा ना बढ़े तो यह इंपोर्टेंट डाइटरी रेस्टिक्शन से तो डाइट के बारे में हमने जाना की किड्नी उसके साथ डाइलेटिशन के सवाल है और उसको फालो करें अगर फिर ऐसा पेशिंट है जो डाइलेसिस करवाना ही नहीं चाहता है जिसकी पर्मानेंटली किडनी खराब हो चुकी है या तो ऐसी ज़ए रहता सब्सक्राइब गाव में है आपके को डाइलेटिव है यह नहीं ह यह मेरे समझ से आपकर बुलना है जो हीमो डायलेसिस नहीं करा नाम आपने स्टार्टिंग में लिया था रिदल उडारेसिस अर्था खून का डाइलेसिस और तीसरा है कि post घंस्परंट तो अगर आप hemodialysis नहीं कराना चाहते हैं, या आप दूर दुराज के गाउं में रहते हैं, आपके लिए एकसेस नहीं है, या आपके पास नसों के एकसेस नहीं है, आपके सारी नसें खराब हो चुकी हैं, तो ऐसी स्थिती में आपके पास क्या विकल्प बज़ते हैं, CAPD, पेट का ड आपके लाइफ की जो लॉंगेविटी है वो सबसे अच्छी है आपके पास कोई खाने का रेस्टिक्शन नहीं है पीने का रेस्टिक्शन नहीं है एक नॉर्मल जिंदगी जी सकते हैं तो आप ट्रांस्पान के विकल्प में आपको जाना चाहिए और अगर ट्रांस्पान के जाना चाहिए तो मैंने आपको बताया अभी आभी सीएपीडी इसमें आपको वैस्कुलर एकसेस की बिल्कुल जरुत नहीं है आपको किसी अस्पताल के आसपास रहने की जरुत नहीं है आपको खुद ट्रेन कर दिया जाएगा आपके घर का एक आदमी जो कि इसके बार मे ट्रेन होगा घर में आपको ड्रेसिस करेगा और आप महीने महीने एक बार अपने निफ्राल्जिस से मिलेंगे तो ये दो विकल्प है और मेरे साब से दोनों विकल्प बहुत अच्छे विकल्प हैं अच्छाब जैसे मैंने बोला था लाग्री सवाल बट जैसे मेरे मर में सवाल आए है क्योंकि हर पेशिंट जैसे वह हम देखते हैं तो सबसे पहले पूछता है किन्ने पैसे लेंगे डॉक्साब तो आपने बिता रभता है होग है इस yay एच्छ ना करे क्या चाहित है करे कहां जाय कहा अच्छ ना कुछ वरी मारी मरीजों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे कुछ है सब देकि सबसे पहले तो सरकारी मदद के पहले मैं इस पर आता हूं कि आप पैसे के खर्च को समझें कि इन तीनों पद्धतियों में खर्च को हम कैसे आपस में कंपेर करते हैं अगर आपके पस कौई सप नहीं है आपके पस कोई भीमा नहीं है आपका बबी पील गाड नहीं है तो एक हीमो डियलेसिस का महिने का करचा एक एवरेज हॉस्पिलमец में पर महिने 25 या तकुछInd करेंoth to तो अगर आप calculate करें तो करीब करीड़ साल में या maximum दो साल में जितना आपका dialysis का खर्चा है, आप उतने में transparent करा सकते हैं, आपका life भी बहतर है, उसके बाद transparent के बाद महीने के दवाईयां 5000-6000 maximum के होती हैं, तो मैं इन तीनों पद्धतियों में सबसे सस्ती पद्धति मानता तो सबसे कम खर्चीला पद्धति है, इसमें गुर्दा पत्या रोपड़, तो आपके घर में अगर fit donor है, तो सबसे पहले आप transparent का विकल्प लें, उसके बाद की दोनों पद्धतियों में करीब करीब budget बराबर के होते हैं, अब हम आते हैं, गरीब विक्ति के लिए क्या क् options हैं, तो सरकारी सहायता हैं मिलते हैं, आजकल आईसमान योजना है, तो जो centers आईसमान योजना से हैं साथ में, तो उनका free dialysis होता है, वो उन अस्पतालों में जाके अपनी dialysis कर सकते हैं, CEPD के लिए अभी तक सरकारी कोई योजनाएं नहीं हैं मेरी समझ से, लेकिन recently हमने सुना है कि सरकार पेट के dialysis के लिए भी योजनाएं चालू करने वाली हैं, और यही कारण है कि हम मैंने बताया कि हीमो dialysis पे लोग ज़्यादा हैं, क्योंकि उसके लिए सास की योजनाएं हैं, हर शहर में ट्रस्ट के हॉस्पिटल्स होते हैं, गरीबों के लिए मदद होती हैं, और CEPD के लिए ऐसी कोई मदद अब तक बहुत ज़्यादा नहीं थी, शायद वो भी सरकार लाने वाली है, ट्रांस्पान के लिए मुक्यों तरी साहिता कोई से मदद मिलती है, आपक जो दवाईयां है, या ट्रांस्पान के बाद आगर किसी को इंफेक्शन हो गया, और उस गरीब व्यक्ति के पास पैसे नहीं है उसके इलाज के लिए, तो उसकी जान जाएगी इंफेक्शन से, तो वो चीज़े और बुरी है, तो मुझे ऐसा लगता है कि इन चीज़ों के डालेसिस तो दे रहे हैं, लेकिन साथ की जो दवाईयां दस-पंदरा हजार महीने की हैं, उसको हाई प्रोटीन डाइट चाहिए, उसके पास उसके क्या विकल्प है, तो इन सब चीज़ों को सोच के, सब कुछ समझ के, और फिर अगर मदद की प्लान बनाई जाएं, तो श कभी मरीज परेशानी में दिखते हैं, क्योंकि उनको आपने डालेसिस तो दी, लेकिन बाकी विकल्प उनके पास नहीं है, तो वो उनके लिए और ज़्यादा जान का खत्रा बन जाता है कई बार, अपने बहुत अच्छी जानकारी दी, और मैं यह कहना चाहूंगा कि सरका परेशान के मरीज़ों के इनका हो चुका है, इनको पूरी उम्र दवाईयां उनको सस्ते में मिल सकें, क्योंकि दवाईयों का खर्चा ही आठ से दस जार रुपे में पूरी उम्र पढ़ता है, धन्यवान.